नेक्सट करती है और इसी लिए मैं पूरी तयारी के बावजूद अच्छा प्रदर्शन करने में सक्षम नहीं हूँ मैं इस समस्या को कैसे दूर कर सकती हूँ और ऐसा ही कुछ पूछा है Zee News के माध्यम से अरुना शिरिवास्तव ने ETV MP के माध्यम से युक्ती भी competition से संबंदित सवाल पूछ रही है माननी ये थी इन बच्चों के मन की बात इस बारे में कृपया हमें कुछ बताईए आप लोग युद्ध के विज्ञान को जानते होंगे या खेल के विज्ञान को जानते होंगे उसमें एक व्युहात्मक दृष्टी से एक सुजाव हमेशा आता है कि आप अपने मैदान में खेलिए अगर आप सामने वाले के मैदान में जाते होंगे खेलने के लिए तो आप बहुत बड़ा रिस्क ले रहे तरफो अपने मैदान में खेलते हैं तो आप अगर कबड़ी भी खेलते हैं तो अपने मैदान में जब खेलते हैं तो आप एक ठाकट रहती है युद्ध भी दुश्मन को अपने मैदान की और खींच करके लाओ फिर मारो ये युद्ध के अंदर भी समझाया जाता है अब आप अपने दोस्तों के साथ पर्धा में उतरते क्यों हो उसका मैदान अलग है, उसकी सोच अलग है, उसकी परवरिश अलग है, उसका एंवार्मेंट अलग है, उसकी रूची अलग है, आपकी परवरिश अलग है, आपका एंवार्मेंट अलग है, आपके सपने अलग है आप एक स्वतंत्र व्यक्ति है और इसलिए आपको उसकी पूरे इको सिस्टिम का पता नहीं है और आप उसको देखकर फेर फीट होने की कोशिश कर रहे हो तो अपना भी खो देते हो और उसको पाने ही सकते हो और फिर निराशा में आ जाते हो और फिर माबाप की डाट और इसलिए पहले ताय करो कि आपके बीतर क्या चीज है आप किस चीज में समर्थ हो अपने आपको और इसमें आपके दोस दोसानी मदद कर सकते हैं आप चीजों को अबजर उकर कर सकते हैं आप उसी में आगे बढ़ने की दिशा में प्रयास करेंगे तो आपको कभी भी आप देखे इस सारे जीतने खेल जगत के अंदर बड़े बड़े नाम लेकर क्याते है कोई उनकी डिगरी पुछता है क्या कोई उसका साथी कहता है क्यार ये मेरे क्लाश में पढ़ता था बिलकुल डबू था बिलकुल था लेकिन अब वो डबू था लेकिन टैनिस खेलता था तो दुनिया में आम कमा के लिए आता था क्योंकि उसने अपनी थाकत पहचानी वो चल पड़ा अपने मित्रों की थाकत थी पढ़ाई में वो पियेट्री होगे, साइंटिस होगे वो उस दिशा में जाएंगे कभी कभार होता है खुद को न जानना ये समस्या का एक कारण होता है एक हमने जानना चाहिए अपने आपको दूसरा जब भी आप प्रतीस परधा में उतरते हैं तो आपको एक तनाव मैसूस करना पड़ता है आप खुद को नहीं देखते हैं उसको देखते नहीं ते यार वो चार घंटे पड़ता है जलो मैं भी चार घंटे पड़ता है वो तीन घंटे करता है मैं भी करूंगा यानि आपका वो ही एक गाइडिंग गाइड और फिलोसर बन जाता है अंजाने में, आप रहते ही नहीं है, आप खुद को देखो, खुद को समझो, खुद के लिए काम करो, आप देखिए, दूसरा प्रतिस परधा अपने आप हो जाएगी, आप चिंता छोड़ दीए, लोगों को आपके प्रतिस परधा में आने दो, आप किसी की प्रतिस परधा कि लोग आपको मोडल मान करके प्रतीश फर्धा के लिए मुझे बनना है तो ऐसा बनना है मुझे करना है तो ऐसे करना है वो कब होगा कि अगर आप अनुस्फर्धा करेंगे कि खुद के साथ स्पर्धा मैं पहले अगर तीन घंटे पड़ पाता था अब में साड़े तीन घंटे पड़ पाता हूं क्या पहले में तीस मार्ख लाता था अब पैंतिस ला पाता हूं क्या पिछली बार मेरा ये रिजल्ट आया था पहले मैं छे घंटे महनत करता था इतना याद रहता था अब में दो घंटे महनत करक खुद के साथ अपने एक पैरामिटर बना ले और डायरी लिख सकते हैं आप कि मैं मेरे से मैं कल था वहां से दो कदम आगे गया के ने गया अगर एक बार हम खुद से दो घंटे दो कदम आगे जालना सीख लेंगे तो फिर उसका जो सटिस्फेक्शन होता है आपको किसी की सा मार करने के लिए किसी भी हेल्पी हैंड के बिना आपको ताकत दे सकती है और इसलिए मेरा आप से आगर है आप प्रतीस परधा के चक्र से निकल जाएए अनुस परधा करे स्वयम से स्परधा करे कल जहां थे वहां से आज आगे जाएंगे जिन्होंने दुनिया में आपने यूक्रेनी का शायद एक ओलिम्पियर है बुका शायद बुका वो मास्कूद करता है उसने अपने रेकॉर्ड खुद के 36 बार तोड़े 36 बार और हर बार वो और जब गोल्ड मिडल आता है तो गले में इतना वेट हो जाता है कि लोग देखे रह जाते वो औरों को देखता तो साइज महीं अटक जाता चलिए अब गोल मिले क्या है नई उसने ताइ किया यह रेकॉर्ड भी मैं तोड़ूंगा मैं यह रेकॉर्ड भी तोड़ूंगा अगर हम अपने आप से अनुस परधा करें अगर हम अपने आप से अनुस परदा करेंगे आप अपने आप बहुत बड़ी उचाईयों को प्राफ्त कर सकते हैं